हर्दोई डूपो की अनुबंदित बस में जोरदार भिडंत छे यात्री घायल साजहांपुर से हर्दोई जा रही बद बादशानगर में हुआ हवड़ा हास्ता मिट्टी डालने वाले डंपर से टकराई बस यात्रियों की बची जान तेज रफ्तार से फर्राटा भरती अनुबंदित बसे इस पीड पर नहीं है कंट्रोल अनुबंदित बस मालिक कर रही यात्रियों की जान से खिलवाड इस पीड पर नहीं है कंट्रोल निगम अधिकारी कर रहे हैं देखी आपको बता दें कि हरदोई डिपो की अनुवंदित बस यूपी 27 बीटी व्यालेज जीरो पांच या त्रूक लेकर साजाहांपूर से हरदोई के लिए जा रही थी धाना सेहरामोग दच्षिडी के बादशानगर चौराहे पर साजाहांपूर ओर से तेज रफ्तार से आ रही अनुवंदित बस ने बादशानगर चौराहे पर रोड क्रास कर रहे डंपर में जोरदार टक्कर मार दी जोर्दा टकर देख बादशान अगर चोरा है पर मौझूद सभी रहगीर दुकान मालिक बस में फसे यात्रियों को निकालने के लिए दौड पड़े डूटी पर मौझूद परिचालक राजेंद ने बड़ी समसदारी को दिखाते हुए यात्रियों की जान बचाई बस में लगवग 6 यात्री गंभीर रूप से घायल होगे अन्यात्रियों के भी चोटे लगी है अभी घायलों की पहचान नहीं हो सकी है हादसे में अनुबंदित बस के चालक अनूप बस इस्टेरिंग में फस गये गलीमत रही कि यात्रियों सहीर चालक को भी सभी लोगों ने सुरक्षित निकाल लिया हादसे में किसी की जान नहीं गई भारी वल के साथ मौके पर पहुचे थाना देश रोहित कुमार ने घायलों को ततकाल जिला अस्पताल भिजवा दिया वहीं दूसरी और मौके पर मौझूद लोगों ने वताया कि डंपर रोड क्रास कर रहा था तब बहुत स्लो था इतने में तेज रवतार से आ रहे रोड वेजने अनियंत्रित होकर डंपर में जोरदा टक्कर मार दी डंपर चालक डंपर लेकर मौके से फरार हो गया है